My dear learners मैं Kiran Pal Rana my geography channel geography the galaxy में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम नाइन्थ क्लास का टॉपिक करेंगे। वाई डू थर्ड चैप्टर है why do we need a constitution कि हमें संविधान की ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो इसके लिए जैसे कि अभी हमने पहले वाली वीडियो में पढ़ा था कि जो वाइट कम्युनिटी के यूरोपियन लोग साउथ अफ्रीका में ओप्रेसर के रूप में हमने उनको देखा और जो ब्लैक कम्युनिटी के लोग हैं साउथ अफ्रीका में, चाहे वो नेटिव पर्सन है वहाँ के, चाहे वो इंडियंस हैं या कलर्ड हैं, वो ओप्रेस्ड सोसाइटी के रूप में हमारे सामने आए थे, वो ओप्रेस्ड थे और वाइट पर्सन्स ओप्रेसर थे। तो इस प्रकार से दोनों में बहुत बड़ा टकराव था। स्वतंत्रता प्राप्त हुई, संविधान निर्माण करना बड़ा मुश्किल था। तो चाहे वो जो वाइट या गोरे लोग थे, वो अफ्री, साउथ अफ्रीका के अंदर माइनॉरिटी में थे, लेकिन ब्लैक कम्युनिटी के लोग मेजोरिटी में थे। दोनों ही कम्युनिटी अपने आप को सेफ, अपने अपने इंटरेस्ट को सेव करना चाहती थी। Black majority democratic principles country के अंदर एस्टेब्लिश करना चाहती थी, सोशल इकोनॉमिक राइट्स एस्टेब्लिश करना चाहती थी, जबकि वाइट माइनॉरिटी का केवल एक ही मकसद था कि जो उनको, उनके पास जो ऑलरेडी प्रिविलेजेस हैं, जो प्रॉपर्टी है, वो मेजॉरिटी में न बांटा जाए, उनसे उनको छीना न जाए। तो इस प्रकार से काफ़ी लंबी नेगोशिएशन के बाद, सौदेबाजी के बाद जो वाइट कम्युनिटी है, जो गोरे लोग हैं, यूरोपियन लोग थे, वो जो बेसिक रूल है ब्लैक कम्युनिटी के लोगों को देने के लिए तैयार हुए, वन पर्सन वन वोट। और जो बेसिक राइट्स होते हैं जो पुअर्स के लिए, वर्कर्स के लिए, उनको बेसिक राइट्स देने के लिए तैयार हो गए। इधर से जो मेजोरिटी ब्लैक कम्युनिटी के लोग थे, जो मेजोरिटी में थे साउथ अफ्रीका में, वो उनकी प्रॉपर्टी नहीं लेंगे, इसके लिए तैयार हो गए। इस प्रकार से दोनों कम्युनिटी में बीच में एग्रीमेंट हो गया। लेकिन फिर भी कई प्रश्न खड़े हो गए कि अभी दोनों कम्युनिटी तैयार हैं, लेकिन फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर में इनको इसी प्रकार से माना जाएगा या नहीं, तो ये एक बहुत ही बड़ा संशय बना हुआ था। तो उसका केवल एक ही सॉल्यूशन था कि ये रूल्स जो हैं इनको डॉक्यूमेंट्स की फॉर्म में लिख लिया जाए, इनको ऑर्गेनाइज कर लिया जाए। These rules will work only, only if the winner can not change them very easily. तो यदि इनको संवैधानिक दृष्टि से दस्तावेज के रूप में संगठित कर दिया जाए तो कोई भी गवर्नमेंट जो है, कोई भी कम्युनिटी की गवर्नमेंट जो है इसको परिवर्तित नहीं कर पाएगी। तो इसलिए जो है विचार आगे बढ़ा कि संविधान का निर्माण कर लिया जाए कि जो बेसिक रूल्स हैं दोनों कम्युनिटी उनके लिए एग्री हो गई कि जो बेसिक रूल्स का सेट कर, तैयार कर लिया जाए, रिटर्न फॉर्म में एक संविधान का निर्माण कर लिया जाए। They agreed on some basic rules. They also agreed that these rules will be supreme, that no government will be able to ignore these rules, की कोई भी गवर्नमेंट इनको बड़ी आसानी से परिवर्तित नहीं कर पाएगी और इनको इग्नोर नहीं करेगी। तो ये जो सेट होता है, this set of basic rules, basic rules का जो सेट है इसको हम संविधान कहते हैं। तो देखिए, their relationship may not have been as bad as between the white and the blacks in South Africa, but all over the world of the people different opinion. तो देखिए, साउथ अफ्रीका में गोरे यूरोपीय लोगों ने त्वचा के रंग के आधार पर, चमड़ी के रंग के आधार पर नस्लीय भेदभाव किया, अलगाववाद की स्थिति उत्पन्न की। तो इतने कड़वे अनुभव, इतने कड़वे रिश्ते, इतने बुरे रिश्ते शायद देश के किसी अन्य नागरिकों के बीच में नहीं होंगे जैसे यहाँ पर रहे। तो यह देश पूरे विश्व के लिए एक बहुत ही अलग प्रकार का उदाहरण था। तो thus the constitution of a country is a set of written rule. तो रिटन फॉर्म में जब बेसिक रूल्स आ जाते हैं तो उसको हम संविधान कहते हैं। That are accepted by all people living together in a country. तो जो एक टेरिटरी के अंदर जो रहने वाले लोग होते हैं, people living in a territory are called citizens, तो उनको हम सिटीजन्स कहेंगे। अब हमारा बेसिक क्वेश्चन यही है कि हमें संविधान की आवश्यकता क्यों पड़ती है, संविधान की ज़रूरत क्यों है। तो उसका सबसे पहला तो ये संविधान के कुछ फंक्शन है कि संविधान क्या-क्या फंक्शन करता है, क्या-क्या कार्य करता है जिसकी वजह से हमें संविधान की ज़रूरत होती है। तो उसमें सबसे पहला first, It generates a degree of trust and coordination कि जो एक टेरिटरी के अंदर जो रहने वाले लोग हैं, जो नागरिक हैं, वह उनके बीच में ट्रस्ट और समन्वय, विश्वास और समन्वय स्थापित करता है। तो इसलिए संविधान की हमें बहुत सख्त ज़रूरत पड़ती है। दूसरा इसका कार्य क्या है कि ये स्पेसिफाई करता है कि गवर्नमेंट का निर्माण कैसे होगा। Government will be, how the government will be constituted, कि गवर्नमेंट का निर्माण कैसे होगा। And who will take the decision, who will have the power to take the decision, कि कौन सा डिसीजन कौन व्यक्ति लेगा, किस प्रकार के। तो अलग अलग प्रकार के डिसीजन लेने का अधिकार क्षेत्र अलग व्यक्ति के पास, अलग पक्ष के, अलग डिपार्टमेंट के पास होता है। तो यह संविधान के द्वारा ही निश्चित किया जाता है। उसके बाद इसका थर्ड कार्य आता है, it lays down limits on the powers of the government. तो गवर्नमेंट की जो पावर्स है उसको लिमिट भी कौन प्रदान करता है, हमारा constitution प्रदान करता है। यदि कोई गवर्नमेंट लिमिट को क्रॉस करती है तो कोई भी कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकता है, संविधान, संवैधानिक कानूनों की हेल्प ले सकता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें आता है fourth, it expresses the aspiration. Aspiration मतलब आंतरिक इच्छा, जो पब्लिक की, जो सिटीजन्स की, जो नागरिक की जो आंतरिक इच्छा है, आकांक्षा है, जो प्रबल इच्छा है, उसको संविधान एक्सप्रेस करता है और उससे ही एक गुड सोसाइटी का, एक अच्छे समाज का निर्माण होता है। तो इस प्रकार से संविधान के इन कार्यों की वजह से संविधान की किसी भी देश के लिए बहुत ही सख्त आवश्यकता होती है। तो यदि आपको मेरा लेक्चर अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आगे भी आपको एजुकेशनल वैल्यूएबल वीडियो भेजता रहूँगा, अपलोड करता रहूँगा। Thank you very much.